नमस्ते, मैं डॉक्टर स्वाति तोतला आपके इस आयुर्वेद सेशन में सहर्ष स्वागत करती हूँ। महाराष्ट्र से मैंने पीजी किया है आयुर्वेद में और हैदराबाद में पिछले 20 साल से मैं दीर्घायु आयुर्वेदिक क्लिनिक एंड पंचकर्म सेंटर चला रही हूँ। आज जो विषय पे मैं आपको जानकारी देने जा रही हूँ वो विषय है knee pain, घुटनों का दर्द। पहले तो ऐसा था कि एज हो गया, बुजुर्ग हो गए, बुढ़ापा आ गया, तो वो लोग बोलते थे अभी घुटनों में दर्द चालू हो गया है। वो समझा जा सकता था कि चलो अब एज हो गया है, वात बढ़ गया है शरीर में, थोड़ा सूखापन आ गया है, इसीलिए घुटनों में दर्द हो रहा होगा। बट अभी ताज्जुब की बात यह है कि हर दूसरे दिन कोई ना कोई घुटने का दर्द लेके आता है। एक भी घर ऐसा नहीं बचा है कि जिसमें कोई ऐसा कंप्लेंट नहीं करता है। सिर्फ फ़र्क इतना है कि किसको कितने दिन है, मतलब किसी किसी का तीन तीन महीने चलता है, किसी को दो तीन दिन के लिए दर्द होता है और कोई सालों से वो दर्द से परेशान है। एक्चुअली knee pain ये डिसीज़ नहीं, एक सिम्टम है। कौन से कौन से डिसीजेस में ये सिम्टम आ सकता है? तो जनरली क्या होता है, आजकल जो देखने में जा रहा है, छोटे बच्चे से लेके बुजुर्ग तक बहुत सारे लोग हर एज में knee pain से परेशान हैं। रीज़न ये है कि लाइफस्टाइल तो चेंज हो ही गई है, मतलब योगासन से भी ज़्यादा या छोटे बच्चों में एक टिपिकल दो तीन ही गेम खेलते हैं, या तो मैं बास्केटबॉल के क्लास को जाऊंगा या तो मैं क्रिकेट क्लास को जाऊंगा, बट टिपिकल जो हम बोलते हैं कि ग्राउंड में जाके खेलना चाहिए वैसे वाले गेम्स कोई नहीं खेलते और रेगुलर बेसिस पे भी नहीं रहता है वो। तो उस वजह से क्या होता है, जिनको अब आईटी पब्लिक है या जिनका बहुत बिजी शेड्यूल है, जिनको रोज़ दस बारह घंटा काम करना पड़ता है, तो ये लोग बोलते हैं कि हमको सवेरे उठ के वॉकिंग को जाने को टाइम नहीं है, शाम में तो हम देर से ही आते हैं, सूरज तो हमको देखने को ही नहीं मिलता है, सवेरे सूरज उगने से पहले हम चले जाते हैं और उसके बाद ही हम घर आते हैं, तो फिर इनको विटामिन डी भी नहीं मिल रहा है। कैल्शियम की कमी तो है ही, क्योंकि आजकल जो अनाज आ रहा है उसमें सच में, या जो दूध मिल रहा है सच में उसमें कैल्शियम है क्या? ये अपना सेटिस्फैक्शन है कि ए टू मिल्क ले रहे हैं, सिक्सटी रुपीज़ लीटर का ले रहे हैं, या हम डायरेक्टली फार्म से मंगा रहे हैं, बट चेक किसने किया है? किसी ने भी नहीं। तो ये सप्लीमेंट्स भी बॉडी में आजकल कम मिल रहे हैं, धूप कम मिल रही है। और सबसे बड़ा फैक्टर है कि एक से देख के दूसरे ने, जैसे जिम जा रहे हैं या फिर ट्रेकिंग जाते हैं शौकिया तौर पे, फ्रेंड लोग गए मैं भी गया, या रनिंग ग्रुप ज्वाइन करते हैं। रनिंग ग्रुप ज्वाइन करने के बाद कोई ये नहीं देखता है कि बचपन से आपको आदत है क्या रन करने की, भागने की, दौड़ने की।
आपकी बॉडी व्यायाम करने के लिए उतनी सूटेबल है क्या, आपको आदत है क्या? नहीं है, फिर भी सबके साथ किए जा रहे हैं। इनिशियली तो कुछ नहीं होता है, बट आठ दस दिन हो गए, पंद्रह दिन हो गए कि इनके कंप्लेंट्स चालू होता है, बट बोलते कोई भी नहीं है। क्यों? क्योंकि उसको नहीं हो रहा है तो मैं कैसे बोलूँ। होता ये है कि बॉडी के अंदर बिकॉज ऑफ स्ट्रेनस वर्क या बहुत ज़्यादा व्यायाम करने के वजह से, साइकिलिंग करने के वजह से, ट्रैकिंग करने के वजह से घुटनों के ऊपर हमारे पूरे बॉडी का वेट, वेट बेयरिंग जॉइंट बोलते हैं उसको। अगर ये ज़्यादा व्यायाम होता गया तो घुटने का अंदर का जो एक सब्सटेंस रहता है, लुब्रिकेंट सब्सटेंस बोलते हैं, जिसके वजह से एक आम तरह की ज़िंदगी में हम क्या बोल सकते हैं उसको कि एक ऑयल रहता है, वो ऑयल कम होते जाता है। ऑयल कम होने के वजह से एक दूसरे के ऊपर जॉइंट रब होना चालू होता है और उस वजह से उसमें क्रैकिंग साउंड आता है, कभी स्वेलिंग होती है, कभी पानी भर जाता है और एक वन फाइन डे हमको पूरा काम धाम छोड़ के घर पे बैठना पड़ता है। तो क्या हमने व्यायाम करना ही नहीं है? करना है। कैसा करना है? व्यायाम बलम, बल ये कैसे डिसाइड होता है, आप कितना व्यायाम कर सकते हो उसके ऊपर। आपका शरीर का कैपेसिटी या आपका जितना बॉडी की स्ट्रेंथ है उससे आधा ही व्यायाम करना है, पूरी तरह से उतना पूरा टाइम देके नहीं करना है। और उसके भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस रहते हैं। जैसे आप दौड़ने जा रहे हो तो उसके पहले आपको कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करना चाहिए, वार्म अप करना चाहिए। दौड़ के आ रहे हो, ट्रेकिंग करके आ रहे हो, लॉन्ग साइकिलिंग करके आ रहे हो, तो उसके बाद आपको कूल डाउन एक्सरसाइज करना चाहिए। अगर आपने ये सब नहीं किया तो वो जो घुटने रहते हैं, कंटिन्यूअसली एक एक्शन करने के बाद सडनली आप ऑफिस के लिए बैठ गए, कंटिन्यूअसली एक ही जगह बैठ गए, तो वो स्टिफनेस आने वाला ही है। वो मसल वहाँ की उसकी जो इलास्टिसिटी रहती है वो कम हो जाती है, अंदर का ऑयल कम हो जाते हैं, जो लिगामेंट्स रहते हैं, जो घुटनों को बांधने वाली रस्सियाँ रहती है, उसकी उसका टोन चले जाता है, इसलिए घुटनों का दर्द बढ़ता है। दूसरा होता है प्रेगनेंसी में जो गर्भिणी रहती है, जो प्रेग्नेंट लेडी रहती है, नौ महीने तक तो वो एक एक बच्चे को कैरी करती है, तो दो से तीन किलो तक का एक वज़न वो ट्वेंटी फोर बाई सेवन कैरी करती है। उसका स्ट्रेन भी उसका लोअर बैक और घुटनों के ऊपर आता है। प्लस डिलीवरी के टाइम पे वो कंटिन्यूअसली एक दो तीन महीने तो भी ऐसा रहता है कि थोड़ा रेस्ट ले लो, बाहर मत घूमो, एक्सरसाइज मत करो, पहले के लोग वैसे ही बोलते थे, वो तो वो फॉलो नहीं करते हैं। और खाने की जो चीज़ें लेनी चाहिए, मतलब जैसे लड्डू बनाते थे पहले या कुछ काले तिल खाने को बोलते थे, तो ये आउट ऑफ फैशन बोल के आजकल कोई भी वो फॉलो नहीं करता है। और सबसे इम्पोर्टेंट रहता है कि अभ्यंगम आचरेत नित्यम, ये आयुर्वेद का एक सूत्र है, इसका मतलब रहता है अभ्यंगम मीन्स मसाज, नित्यम मीन्स रोज, आचरेत मीन्स करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? हम रोज नहाते हैं, हम रोज ब्रश करते हैं, हम रोज काम करते हैं, इस वजह से हमारे टिश्यू या हमारी मसल या हमारे बॉडी के अंदर के कॉन्स्टिट्यूएंट्स जो होते हैं वो थोड़े घिसना चालू होते हैं, कम होना चालू होता है उसका। उसको आपको अगर प्रॉपरली वापस से मोशन में लाना है, उसको वापस से टोनिसिटी देनी है, तो उसको अभ्यंगम यानी रोज मसाज करना है। मसाज करना है ऐसा, इसका मतलब ये नहीं कि आपको मसाज सेंटर जाना है, स्पा जाना है, नहीं। रोज़ भी जो हमेशा जो ऑयल आप यूज़ कर सकते हो वो रहता है तिल तेल, सिसमी ऑयल। तो नहाने के पहले जस्ट एक थोड़ा सा ऑयल ले लो और पूरे बॉडी को लगा लो, उसको ज़ोर ज़ोर से रगड़ के मसाज करने की ज़रूरत नहीं है। रोज़ उतना टाइम नहीं मिल रहा है तो वीकली दो बार या सैटरडे संडे में, वीकेंड्स में कभी भी आप ये एटलीस्ट आपके जॉइंट्स को तो भी लगाना ज़रूरी है। अगर घुटनों को भी आप ये करोगे तो डेफिनेटली उसका जो क्रैकिंग साउंड होता है, दर्द रहता है, वो कम होता है। ये तो जनरलाइज पेन के लिए हो गया, बट कुछ कुछ डिसीज़ ऐसे रहते हैं जिसको रूमेटॉइड आर्थराइटिस बोलते हैं, गाउट बोलते हैं, या आयुर्वेद के हिसाब से उसको साम संधिवात, संधिवात, वात रक्त ऐसे, या किसी किसी को इंजुरी के वजह से होता है, फ्रैक्चर के वजह से होता है, तो या लिगामेंट टेयर होता है कि जो स्पोर्ट्स पर्सन रहते हैं तो उनका डिफरेंट रहता है ट्रीटमेंट प्लान। बट जनरलाइज इसमें क्या कर सकते हैं कि एक तो आप तेल लगाओ, दूसरा रहता है कि बाहर रोड साइड बहुत बार कैस्टर के पत्ते मिलते हैं या अर्कपत्र बोलते हैं। आप अगर ये नोट डाउन करोगे तो आपको इमेज गूगल में मिल जाएगी। तो इसको घर लाके एक तवे पे गरम करना है, पहले घुटने को तेल लगाना है, उसके ऊपर वो पत्ता बांध देना है, हल्का गरम, हल्का गरम पत्ता बांध देना है। अगर आप रोज़ ऐसा करोगे तो डेफिनेटली घुटनों का दर्द कम हो जाएगा। जहाँ ज़रूरी है वहाँ विटामिन डी और कैल्शियम सप्लीमेंट्स लेना ज़रूरी है। नेचुरली कहाँ से ले सकते हैं? तो काले तिल ले सकते हो, फ्लैक्स सीड्स खा सकते हो, मखाना है, राजगिरा लड्डू है, जो राजगिरा यानी यहाँ अभी आंध्रा में या तेलंगाना में जो बोलते हैं तोटाकुरा जो रहता है, उसका जो लीफ है उसकी भी सब्जी या दाल में डाल के, या उसके जो बीज आते हैं उसके लड्डू बाजार में मिलते हैं, तो वो कैल्शियम रिच रहते हैं, वो खाना चाहिए। और दूसरा एक दिल सीड्स बोल के मिलता है, आयुर्वेद में उसको अहड़ीव बोलते हैं, अड़ीव, तो उसके भी लड्डू बनते हैं या वो उसका पायसम बनता है। ड्राई फ्रूट्स में आलमंड्स ले सकते हैं, मुनक्का ले सकते हैं, मतलब ब्राउन ड्राइड ग्रेप्स। अगर आप ये रेगुलरली डाइट में इंक्लूड करेंगे तो आपका ये डिफिशियंसी भी दूर हो जाएगा। और रोज़ अगर तेल लगा के नहाने का अगर आदत डालोगे तो जो एक क्रैकिंग साउंड आता है, घुटनों में दर्द है, वो भी कम होता। But other than knee normal pain के अलावा कोई डिसीज़ के वजह से अगर वो हो रहा है तो नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाके प्रॉपर चेकअप करा के ही उसका आपने ट्रीटमेंट लेना चाहिए। अदरवाइज सभी आयुर्वेदिक स्टोर पे बहुत सारे आपको सौ मेडिसिन तो मिल जाएंगे, अगर वो खाते जाएंगे और पूरा क्रोनिक होने के बाद डॉक्टर के पास जाओगे तो डेफिनेटली ये ट्रीट होने को टाइम लगेगा। इसलिए टाइम वेस्ट करे बगैर आपने ये सब आयुर्वेदिक डॉक्टर के पास जाके उसका ट्रीटमेंट चालू कर देना चाहिए। Thank you.